जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, सोमवार का दिन भगवान शंकर को समर्पित है और भगवान शंकर बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवों में से माने जाते हैं और उसमें सावन का महीना सर्वश्रेष्ठ मास माना जाता है, क्योंकि पूरा महीना ही भगवान शंकर को समर्पित है। क्योंकि इस महीने में माता पार्वती ने भगवान शंकर को पति रूप में पाने के लिए घोर तपस्या करी, तभी से भगवान शंकर को सावन का महीना सबसे ही अधिक प्रिय है। जो भी भक्त सच्चे मन से भगवान शंकर को एक लोटा जल भी अर्पित करता है तो भगवान शंकर उससे बहुत ही जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और उसकी मनोकामना पूरी करते हैं। ऐसे ही दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि शिवलिंग पर ऐसा क्या अर्पित करना चाहिए जिससे कि आपकी मनोकामना पूरी हो सके। और जो भी दंपति देखिए संतान सुख के लिए भगवान शंकर का पूजन करते हैं तो भगवान शंकर को ऐसा क्या अर्पित करना चाहिए जिससे कि आपको सुशील संतान की प्राप्ति हो, जो आपके वंश की वृद्धि करे, आपका नाम रोशन करे। दोस्तों, भगवान शंकर बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवों में से माने जाते हैं और शिवलिंग पर ये वस्तु चढ़ाने से निश्चित ही आपकी जो इच्छा है वो अति शीघ्र पूरी होती है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सोमवार के दिन या सावन के किसी भी दिन, देखिए क्योंकि पूरा महीना भगवान शंकर को समर्पित है, जब भी आप भगवान शंकर का पूजन कर रहे हैं शिवलिंग पर ये वस्तु अवश्य चढ़ानी चाहिए। भगवान शंकर को देखिए पंचामृत से अभिषेक किया जाता है, क्योंकि पंचामृत से अभिषेक करने से भगवान शंकर बहुत ही शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि इसमें जो वस्तु मिलाई जाती हैं, गंगा जल, दूध, दही, घी, शक्कर, शिवलिंग पर पंचामृत चढ़ाने से आपकी हर मनोकामना बहुत ही शीघ्र पूरी होती है। क्योंकि पंचामृत में देखिए जो गंगा जल डाला जाता है, गंगा जल चढ़ाने से भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है, दूध अर्पित करने से आरोग्य और दीर्घायु की प्राप्ति होती है, दही से खुशियों का आगमन होता है, पारिवारिक सुख मिलता है और घी अर्पित करने से सुशील संतान की प्राप्ति होती है जो आपका नाम रोशन करती है और व्यक्ति का तेज बढ़ता है, मान सम्मान बढ़ता है। और शहद अर्पित करने से सौंदर्य निखार बढ़ता है, वाणी में मिठास आती है, मान सम्मान बढ़ता है। और शक्कर चढ़ाने से यश, वैभव, कीर्ति की प्राप्ति होती है, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। और चंदन अर्पित करने से समाज में मान सम्मान बढ़ता है और भांग अर्पित करने से पापों का नाश होता है और केसर चढ़ाने से दाम्पत्य और वैवाहिक सुख की प्राप्ति होती है और गन्ने का रस चढ़ाने से परिवार में प्रेम बढ़ता है। दोस्तों, अब जान लेते हैं कि वो कौन सी वस्तु है जिसको चढ़ाने से वंश की वृद्धि होती है, संतान सुख की प्राप्ति होती है और होने वाली संतान अपने माता-पिता का नाम रोशन करती है, अपने परिवार का मान सम्मान बढ़ाती है। तो दोस्तों, सबसे पहली वस्तु है घी।
अगर आप शिवलिंग पर गाय का घी अर्पित करते हैं तो होने वाली जो संतान है वो सुशील संतान की प्राप्ति होती है, नाम रोशन करती है और इससे आपका तेज बढ़ता है। दूसरी वस्तु है दोस्तों गेहूं। गेहूं अर्पित करने से वंश में वृद्धि होती है, संतान सुख मिलता है। ऐसे ही दोस्तों अगली वस्तु है केला। केला देखिए दैविक फल माना जाता है, सभी देवताओं को चढ़ाया जाता है। गणेश जी को अति प्रिय है, हनुमान जी को अति प्रिय है, भगवान विष्णु को चढ़ाया जाता है, भगवान शंकर को चढ़ाया जाता है। अगर आप शिवलिंग पर केला अर्पित करते हैं तो इससे आपको पुत्र संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों वैसे तो शास्त्रों में कहा जाता है कि शिवलिंग पर चढ़ा हुआ फल नहीं खाना चाहिए, लेकिन अगर आपको संतान की, पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो शिवलिंग पर चढ़ा हुआ कोई भी वस्तु, चाहे वो केला हो या कोई और वस्तु हो, अवश्य ग्रहण करनी चाहिए। अगली वस्तु है दोस्तों वो है धतूरे का फूल या आंकड़े का फूल या धतूरे का फल। अगर आप शिवलिंग पर अर्पित करते हैं तो इससे आपको बहुत ही शीघ्र संतान सुख की प्राप्ति होती है। होने वाली संतान बहुत ही सुशील, गुणवान, बुद्धिमान होती है। अब आखिर में जान लेते हैं दोस्तों, अगर आप शिवलिंग पर पान का पत्ता चढ़ाते हैं तो आपको किस फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों जब भी आप भगवान शंकर का पूजन करते हैं तो एक पान का पत्ता लेकर उसके ऊपर एक रुपए का सिक्का रखें, सुपारी रखें, इलायची रखकर और जो कलावा होता है उससे आपको लपेट कर अपनी मनोकामना बोलकर शिवलिंग पर अवश्य अर्पित करना चाहिए। इससे आपकी जो पूजा है वो संपूर्ण मानी जाती है। आपकी पूजा का बहुत ही शीघ्र आपको फल प्राप्त होता है, आपकी पूजा संपन्न होती है और आपकी जो इच्छा है संतान की, पुत्र की, वो बहुत ही शीघ्र आपकी पूरी होती है। तो आप सावन के किसी भी दिन या सोमवार के दिन आप शिवलिंग पर एक पान का पत्ता अवश्य चढ़ाएं अपनी इच्छा बोलकर। देखना आपकी जो इच्छा है वो बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। भगवान शंकर की कृपा से आपको संतान सुख अवश्य ही प्राप्त होगा। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।